अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।
Hi guys, welcome back to my channel Richesh Mehra vlogs और मैं हूँ रिचा। तो अभी हो रहा है दोपहर का टाइम और मेरी आवाज़ आज थोड़ी सी चेंज लग रही होगी क्योंकि मुझे थोड़ा सा कोल्ड हो गया है।
आज मैं खाने में बनाने वाली हूँ मूली के पत्ते की सब्ज़ी, जो कि मैंने कल कट करके रखा हुआ था। तो मुझे और मेरे हस्बैंड को गोभी भाजी और मूली के पत्ते की सब्ज़ी मीन्स मूली भाजी बहुत अच्छी लगती है। बाकी सब्ज़ियाँ तो हमारे घर में बनती ही रहती है, बट अभी ठंड के मौसम में गोभी के पत्ते और मूली के पत्ते जो फ्रेश होते हैं तो उनकी सब्ज़ी बनाने में और खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। मूली के पत्ते की सब्ज़ी की रेसिपी तो मैंने आप लोगों के साथ शेयर करी है, इसलिए यहाँ पर मैं कुछ भी शेयर नहीं कर रही हूँ। मैं जल्दी जल्दी से भाजी बना रही हूँ। अगर आपको रेसिपी वीडियो चाहिए तो आप मेरे रीचा मेहरा शॉर्ट चैनल को चेक कर सकते हैं, आपको उस पर मूली के पत्ते की रेसिपी मिल जाएगी। सब्ज़ी के बनते बनते ही दाल भी बन चुका है और चावल भी बन के तैयार हो चुका है। आप देख सकते हो कि भाजी भी बहुत अच्छे से उबल गई है और घर में टमाटर ख़त्म हो गए थे, बाकी सब्जियां तो थी, तो यहाँ पर मेरे हस्बैंड टमाटर लेके आए हैं। ठंड के समय में सारी सब्जियां बहुत फ्रेश मिलती है और बहुत हरी हरी मिलती है। तो टमाटर आप देख सकते हो कि टमाटर भी कितना ज़्यादा फ्रेश है। तो मैंने साथ ही साथ टमाटर को भी कट करके रख दिया है। यहाँ पर मैं सलाद के लिए काट रही हूँ मूली। जब भी मुझे थोड़ा सा भी अच्छा नहीं लगता तो मेरे हस्बैंड किचन में मेरी हेल्प करते हैं, अगर वो जल्दी आ जाते हैं तो। जैसा कि आप देख सकते हो कि एक साइड में सलाद काट रही हूँ और मेरे हस्बैंड पापड़ फ्राई कर रहे हैं। फिर मेरा काम और भी ज़्यादा जल्दी हो जाता है। और आज मैंने vlog सिर्फ किचन पे ही बनाया है, सिर्फ कुकिंग करते हुए। ये हमारा दिन के खाने का vlog है और शाम को मैंने बनाया हुआ था मेथी का पराठा। यहाँ पर मैंने मेथी को अच्छे से धुलने के बाद बारीक कट कर लिया है और मैंने इसके ऊपर डाल दिया है आटा। आटा और मेथी आप अपने क्वांटिटी के हिसाब से ले सकते हैं। आटा छानने के बाद मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा बेसन। बेसन डालना इस पर ज़रूरी नहीं होता है, बट मैं हमेशा जब भी मेथी का पराठा बनाती हूँ इस पर थोड़ा सा बेसन ऐड कर देती हूँ। उसके बाद मैंने इसमें डाला थोड़ी सी हल्दी, मिर्ची और नमक। फिर मैंने आटा गूंद के रेस्ट करने के लिए रख दिया था आटे को। जब भी मैं कोई भी पराठा बनाती हूँ, चाहे मेथी का हो, चाहे आलू का हो, गोभी का हो, मूली का हो, या किसी भी प्रकार का जब भी मैं पराठा बनाती हूँ रात में, तो मेरे हस्बैंड मेरी हेल्प कराते, क्योंकि पराठा गरम-गरम खाने में ही अच्छा लगता है। और हम सिर्फ दो ही रहते हैं, तो मेरे हस्बैंड बोलते हैं सिर्फ आटा गूँथ के रखना, जब मैं आ जाऊँगा तो फिर गरम-गरम पराठे बना लेंगे।
मेरे हस्बैंड कुकिंग में मेरी इसीलिए हेल्प करा देते हैं क्योंकि वो सब्ज़ियाँ भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनाते हैं। एंड जब भी मुझे थोड़ा सा अच्छा फील ना हो तब तो मेरे हस्बैंड मेरी पूरी पूरी हेल्प कराते ही हैं। एंड जब मेरी हेल्प नहीं करा सकते या उनको आने में लेट हो जाता है तो फिर मेरे हस्बैंड बाहर से ही खाना ऑर्डर कर देते हैं, काम करने नहीं देते।
वो मुझे भी।
एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, यहाँ पर मेरे हस्बैंड को बिल्कुल पता नहीं था कि यहाँ पे साइड में मेरा vlog बन रहा है, मीन्स कैमरा ऑन है। उनको पता रहता तो वो किचन में भी नहीं आते। तो यहाँ पर पराठा बनके हो चुका है रेडी। तो आप देख सकते हैं कि फाइनली पराठा कैसा दिख रहा है। तो गाइज़ आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट vlog में। Bye guys.